तो दस जुलाई की तारीख आपको याद होगी दस जुलाई ये वो तारीख थी जब शिरिक केदारना धाम नाम से एक मंदिर का शिरा नयास हुआ याद होगा आपको कि दिल्ली के बुराणी में एक मंदिर होगा और मंदिर केदारना धाम की तर्जबर होगा शिरा नयास हुआ और उस कारिक्रम में खुद उत्राखंड के मुखे मंत्री पुशकर सिंग धामी मौजूद रहे अब जैसे ही ये खबार धर्म गुरुव और शंक्राचारे तक पहुची तो गोवर्धन पीट के शंक्राचारे स्वामी सामने आए और उन्होंने अपना विरोध जटा दिया उत्राखंड की धामी सरकार उस विरोध के चलते सफाई तक देनी पड़ी और कहा कि हाँ धाम नहीं मंदिर बात फिर यहां भी खत नहीं फिर सवाल उठने लगे कि आखिरकार क्या धामों की भी फ्रेंचाईजी दी जा रही है विरोध और विरोध के बीच अब सरकार ने ये तै कि धामों के नाम को लेकर मंदिर पर कॉपी करना उस पर रोक लगाई जाए सरकार नकल विरोधी कानून, UCC कानून का जिक्र तो कर रही थी लेकिन अब धामों और मंदिरों को लेकर भी एक ऐसा ही सक्त कानून ला सकती है धामी की सरकार जिससे राजे में स्थापित धामों और मंदिरों की कॉपी एक होता है न कॉपी राइट टाइप का मामला वो कॉपी नहीं हो पाईगी बकाईदा इसके लिए एक रूप रेखा तयार की जा रही है एक रिपोर्ट देखिए और फिर सीधा रुख करेंगे मेहमानों की तरफ और समझेंगे कि सियासत धाम के नाम पर हो रही है या फिर ये कानून जरूरी भी है पहले ये रिपोर्ट देखिए उत्तरा खंड में स्थापित चारो धामों के मानिता देश में ही नहीं बलकि विदेशों में भी है और यही वज़ा है कि चारो धामों में हर साथ लाखों लोग पहुंसते हैं लेकिन अब धामों की भी कौपी राइट होने लगी है जिससे बचने के लिए अब धामी सरका स सकत कानून बनाने जा रही है जिससे उत्तरा खंड के मंदिरों और धामों की मानिता बनी रह सके और फ्रधालूगी भ्रमितना हुपान नई दिल्ली में केदारनाथ धाम के नाम से मंदिर को लेकर उठे विवाद के बाद अब राज्य की धामी सकार ने बकाईदा कैबिने चार धाम के नाम का दुरूप्योग रोकने के लिए गड़ा कानून बनाने का पैसला लिया है इस कानून के बन जाने के बाद यदि कुछ धर्मों से मिलते जुलते नामों से मंदिर या धाम बनाएगा तो फिर सरकार उसके खिलाफ कारवाई करेगी आपको बता दे कि चार धाम के नाम का प्रयोग कर फ्रश्ट और समीतिया बनाई जा रही है जिससे जनता में असमंजब की स्थित उत्पन हो गई है चार धामों में पांडिय समाज और तीरत प्रोहे तर विरोध करने लगे थी कि जनता आकर्चित होने लगी थी इसलिए सरकार में जनहिक का ध्रणें लेते होएं खामों के नाम का तुरुपियोग रोकने के लिए कानून बनाने का निर्णे लिया है गामि सरकार में हुए इस ध्रणे की जनकाली देते होए सगीवर श्य distill Прगोली ने कहा कि कैबिनेट में कड़े कानूनी प्रावनांस आने का इंडेर नहीं लिया है जितने भावों और मंदिरों की कौपी नहीं हो पाएगी तो वहीं दूसरी तरह सरकार के इस निर्णे पर बीजेपी और कॉंग्रेस आमने सामने आ चुके हैं कॉंग्रेस जहाई से भाच्पा की धर्म के नाम पर की जाने वाली राजनीती बता रही है जो अब विपक्ष के दबाव में सफल होने वाली नहीं है तो वहीं सत्पक्ष की तरफ से विपक्ष पर ही प्रतरोब करने का काम किया जा रहा है जिसको हम निशेट करना इसको किट्साइज किया रहा है आम दोन से पर विपक्ष के दाना धाम के अभी तक के पहले कितना असान वह बने उससे प्रस्ण कड़ा हो सकता है जब से कानून लागू होता है तब से स्टेट गवर्मेंट के कानून की प्रती जए सेंटर गवर्मेंट के कानून बनता है राज्यों को जाता है राज्या सिकाल की कानून अपर राज संदरी मनाती है तो वह भी बाकी राज्यों के अंदर बेजा जाता है तो कानून लाने का जिक्र हो रहा है, सीधा रुक करेंगे महमानों की तरफ तीनों महमान आपकी स्क्रीन पर हैं, कॉंग्रेस का चेहरा है, सुनिता विध्यारती जी है, बीजेपी का चेहरा है, वरिश पत्रकार जी हमार साथ जुड़ गए है, राजीव नरायन भॉगना जी, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, तो सुनिता जी चर्चा की चुरुवात आपके साथ, अपनी गलती कानून लाना पड़ रहा है, इनको छोड़ी है ना मेम, यह तो विपक्ष है, क क्या मजबूरी आन पड़ी आपको की आपको कानून लाना पड़ रहा है? सुरिता जी कानून लाने की जुरत आपको क्यों आन पड़ी? वो धाम था या मंदिर था? वो धाम था या मंदिर था? वो धाम को था था? तो जो बाद में चीज़े निकल कर आई उसमें उद्धाम उन्हें लिखा और हमने तक्काल करीके से उसी वक्त उनको ये विदायत दी थी कि आपको था मंदिर है आप मंदिर बनाईए एक नहीं हजार मंदिर बनाईए लेकिन आप किसी भी प्रतार से जो हमारे प्रमुक धाम है उनके नामों का इस तो जब वहां पर ये धाम कहा जा रहा था तब इस बात का ख्याल नहीं आया कि यह एक किसी भी सरकार का का मंदिर मस्जित बनाना नहीं है ठीक है तो आप मुझे बताईए नहीं ना मैंने कहा कि किसी भी सरकार का का मंदिर बनाना नहीं होता होता है तो आप मुझे बताईए आप मुझे को अलग तरफ ले जा रहे हैं देखिए एक मंदिर बने है जो हमारी संस्क्रिपी रही है जो हमारी जासत है जो धरोर है उनको वह यह कह रहे है कि आप लोगों ने जंता तो ब्रमित किया इसलिए कानून की बहुत जरूरत है और सरकार कानून लाएगी जवाब द गरिमा जी का प्लीज ओडियो साही करें अलो गरिमा जी प्लीज फोन का यह बिल्कुल आ गई आपके बार देखिए कि एक तरफ तो इनके प्रदेश अध्यक्त समय सारी भाजपा विदय की गहराईयों से अगर इनका बस चले यह शाश्टान लेट कर धन्यवाद करें मुक करन किया हमने उच्छाला तो इसका मतलब क्या इनकी सरकार बात दें कि विपाक्स अगर अनरगल प्रलाब भी करेगा तो वो प्रस्ताव ले आई नी कैबिनेट में तो इनको धन्यवाद तो मुझे लगता है विपाक्स का करना चाहिए कि यह प्रस्ताव लाने पर मजबू को मुझे मंतरी का होना तो किसी भी मुख्यमंतरी की उपस्ति यह बताता है कि वो प्रोजेक्ट में उनकी सहमती है उस प्रोजेक्ट का विग्यापन को कर रहे हैं तो उस ही की साइकिल अप्चल परी कि एक मंदिर का भूमी पूजन हो गया कुछ मिनट पहले कुछ घंटों पहले माननी हरी श्रावज्जी अमार सक्कारिक्रम का इस्सा बने थे मैंने उनसे पूछा वो बद्रिनात वाला किस्सा क्या था तो उन्होंने सुनाया वो फिर क्या था मैं इसी लिए आपने ये सवाल किया तो इस बात से पुछ्टी होती कि कॉंग्रेस पार्टी मंदिरों की बिल्कुल विरोधी नहीं है सनातन की विरोधी नहीं है मैं आपको सेक्रो मंदिर और राजीव भाई मेरी बात पर बहुर लगाएंगे पूरे उन्हांड में जब आप कर रहे है तो वो जायज है अगर धामी सरकार कर रही है तो नजायज कैसे हुआ तिलर जी दो बहुत महत्वपून बाते हैं इसमें अंतर भी समझे यहां देहरादून में कम से कम एक गरजन बदरी केडार के नाम पर मंदिर है कॉंग्रेस पार्टी को भी रोब करना होता उनका भी करती हम नहीं करें इसलिए क्यूंकि यह वाले मंदिर का नाम केडारनाद्धाम है हमारे जो भावुक हिंदुलों है तो कश्यूस हो रहे है और उसके नाम पर चंदा हुगा ही हो रही है अपना मीजी का जाप जाप करना कर दो अचर के चिंदा हो गए कि दो पर्मी की परसुती है ने लोगों है अपने ज्वारातिंगी दो राव सारे को बहुत सर्ब परीद लिए और विम्र मनुति बनाने का रहे लिए में मन्नित वाराई समझना होगा इंको यो ये वही वही रहूं लें तो आप राहूल गांदी शुकरा आपने नहरू नहीं बोला एक मिनट राजी जी यह विशे बाके इन्य बहुत कंभी रहे है यह साली इनके जो नसी नाती है विजिन राजी के बयानों रिक्री आप रहे है इस तरह से क्वामरेश का एजेंट तुम्हारे जनक रही है। इस तुम्हारे जनक रही है। इस तुम्हारे जनक रही है। इस बोखन की जो रत नहीं होती पर दिवाता वरण की और जर्वाइं की आउशक्ता होती तब भाम यहां बताए जाता है। अफिर श्रीरा आप ने संप्राटारे जी ने हजार जाल के ले केरण से राके इस के जार लाक मान की इस बोखन पर क्यों की होगी। इस तरह का प्रियोग आज से तुम से कम देर सो फान पहले तीरी के राजा दें की पुराणा की शुहर था, उसके उन्हों में तीरी के राजा दें एज बदरनात हमदर बुना किया। जीवन को प्रत्रत के जाता तो वाजा को को पर कौन को पर जितन लोग कंचित में ना तो श्रीयक्स कर है ना उचिक है। अब उसके बाद की सुनिये तीरी के राजा ने तीरी के मंदर मनाया था बदरनात मंजी की नाम पे। महां कोई भी जाता था हमें मंदर देखा हूं कही बार गया हूं। तो मैंने वाज दर्शनार्टी भी पूरे दिन बार महां की देखे। जिनको जाना उसकों बदरनात जाते थे तीरी मेरेश में बदरनात भी जाते थे जहां। बिल्कुल सुनिता जी इस रावार का जवाब तो देना पड़ेगा ना जो बाद भागुनाजी कहा रहे हैं। भई ये धाम है उनका अपना महतु है। और उत्राखंड की पहचान उत्राखंड की पहचान इन धामों से है। तभी तो देव भूमी है ना। विल्कुल विल्कुल क्या वलादी हम पूरे तरीके से सेहमत हैं। बहुगुनाजी से भी और ये बात देखिए। जैसे क्यूंकि वो एक भत्त की गल्सी है। एक शधालू ने गल्सी की। लेकिन राजे सरकार ने उत्पर एक्शन लिया। अगर ये दहत नहीं तो सुनिता जी। सुनिता जी कीती ने नहीं कहा। मान्य मुख्यमंत्री जी वहां पर चण समाठ के आगर्द करने पर शिल्यानयाद में पहुंचे थे। और उसके पाद जैसे ही मैटल सामने आया इस तरीके से उसका नाम गलत तरीके से रखा गया है मानिय मुख्यमत्रीजी ने कभी क्याबिनेट में लिए नहीं तो उसी वक्त में बोला जा सकता था लेकिन उसका हमारे श्रधालों पे हमारी आस्था पे हमारी चद्धा पे कोई यहां की फ्रेंचाइजी वाला मामला बड़ा खतरनाक है नहीं पूरा कॉंग्रेस पार्टी के कई ऐसे जहने करें गरीमा जी जवाब देना चारे गरीमा जी जल्दी से तुरूसके बाद राजीव जा रहा हूँ तिलर जी देखे सबसे पहले तो मैं बताना चाहते हूँ कि मुक्यमंत्री जी ने वहाँ उपस्तिती नहीं हुए बलकि उस अपने भाशन के दौरान कई बार केदारना धाम बोला उसको बुद्धी सुरेंदर रौतेला ने अपने भाशन में बोला कि जो उत्रा खंड के के दारना धाम मुक्ष के लिए नहीं जा पाएगा वो इस मंदिर में मेरे बनाएवे मंदिर में आना उसको मुक्ष मिलेगा आप सोचिया सुरेंदर रौतेला और ये भाश्माई पैसला करेंगे कि हिंदु धर्म में परने के बाद मुक्ष कहां और पांसे साही दशन के दश प्रक्ताओं आते हैं और इस प्रक्ताओं का आप कि रूप में प्रक्ताओं के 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 र सुंतादी प्रवाथ है आए पर घृटर सा जुझ पूराचि कोंजी।्व था इन गष्टर भी कुछ है नि से मेरा हैं। उल्ट्र गाणी करावर कुछ है नि तब काम्रेंट नहीं बोले। इतने हैंकारी प्रवस्ती तो एक साथ में कि प्रताव लाग कर लिए पर अंसरे दो आज कर लाग है? शुनीता जी प्लीट प्लीज प्लीज में आनने का जिक्र कर रियो है आप इसका स्वागत करती है कि नहीं बहुत अच्छा पैसला है इस गोया ये कानून बने मैं आपसे कहता हुँ अंगिनत प्रस्ताओं हमने आज तक ऐसे देखे जैसे राजियांदोलनकारियों का अरक्षन वाला मुद्दा है कब के आ गया आज से दो साल तीन साल पहले राज सिर्फ सियासत से जुड़ा है और मेरा सवाल सुनीता विद्यार्थी से है कि तेनकाना में जो पिनार ना बोला जी का यह अथा प्रस्ताइब एक पिनाट पर आपने बात रही है जो कभी पता नियुक्त राजीव जी इस सिर्फ सियासती हो रही है बेवज़ा तूल दिया सिर्फ सियासत वाली जाने ले है और में ये अवक्त कहने का होगा जाओ ये कुछ श्रमाता का थिया सभावा का मंझिर नहीं ही ज्याँ तब आपने को जांगे अपने प्रस्ताइब नहीं हो रही है लेकिन दिखाजनाक जीछा जीखा है जीदिन आप दिल्दीन दीन रही अधा पहर में पोड़े कर पाष है पर वह हो नहीं रहे है थे आपके खल्सबाद तीजे यह पर इसे तरह से जहेजे पर वह मंदिर बने लगें गों यूदु को अजया हैं, विप्लिकेटी जी ओटी इसली तो इन पॉड्न को प्रॉद्म हो देया तो साथ भूड़े दो पह नमंधन गड़ा जाती हूँ इजाज़त दीजेगा राजी इजाज़त दीजेगा बॉलिये गरी माझीचीचीचीड मैं यह कह रही हूँ किसी के माइकेलाल में आज तक सकत नहीं है कि हमारे घामों का महत्व कम कर सके केदार बाबा का महत्व किसी सुरेंद रोतेला या किसी पुषकर सिंग भानी कम नहीं कर सकते सवाल ये उठता है कि केदार नाग धाम का नाम का दोहन करके क्या चंदा हुगाही की इजादत दे क्या कोई भी केदार माद धाम क्रस्ट नाम रखेगा और हिंदू को पन्फ्यूज करेगा और हिंदू बरबर के चंदा देंगे यही तो चलंगा आपाना करता है उससे देखा अरे दोसा नहीं इतना निकटा होगिया इस बॉराड़ी वाले क्रस्ट के माद दोसों भी केदार कोई कम कर रहे हैं ऐसा कोई का नाम पैदा नहीं हो आदी लेकं सवाल यह हुंता है कि उन धामों के नाम पर आजिक दोवन गयांतिकर के अपनी स्वार्शिजी के लिए नाम रख रहे हैं ऐस लोगा उनको तो मरते समिके नहीं परेगे जोटो आज कर रहे हैं और जो सब्सक्ति गवार्या कुश्कता कर रहे हैं आपके बहुत अच्छाई है तो प्यासत पर फिराम लगना चाहिए कि नहीं आप आडियो इचे रहेगा पी सबका राजी जीक आडियो इसकी कानून में प्रिफिरा बोरी होगी लेकिन ये जी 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 कानून का विच्छी नहीं है इसी कानून का चेहिए कि अच्छी पिंजिगान के इसी संशोगन के एदी जी तेजादनाजी के सार्णा नहीं में आपकर राजू होता है एक तेजादनाट में च्छीं पिंज पिंजिगान नहीं होगा भी को स्वेल्ट आपके विल्कुल सही है अगर यह अब यहां करता हूं कि वहां कोई बोगोकर नहीं हो प्रॉचाना जी को इसक्तियों की दुरूचाना की वहां बुल्कुल सुनीता जी आपने कहा मंदिर बनाने का काम सरकारों का नहीं होता है ठीक ना मंदिर का ना मजजित का ना गुरुद्वारे का ना चर्च का जहां तक विशेध धाम का है चलते चलते एक बात कह रहा हूं हो सकता है आपको भी बुरी लगे और राने तिक दलो को भी शायद आठवी शवताब्दी में ये केदारनात मंदिर अस्टित्व में आया होगा आठवी ठीक यानि लगभग बारा सो साल तो होई गए जी अस्टित्व में आये हुए आपकी पार्टी को जन्में तो अभी कुछी वक्त हुआ है ना तो धाम का अपना एक महत्व है उस महत्व को कायम रखने के लिए जिमेदारी आपकी भी और हमारी भी है और हम सब की है तो ये जैसे राजीव जी ने कहा गल्टी सबसे होती है महत्वूर ये होता है कि गल्टी को सिवकार लेना चाहिए और इसमें सुधार करना चाहिए जी चावलर ये रिखिए आप राजी ना ना हरीश रावज जी जाकर बद्रीनात मंदिर की बात कर रहे है या विशे आप भू खत्म करिये भविशे में ऐसी चूक ना हो ये महत्वूर है आप जैसे गड़ी माधी ने कहा कि हम इसका स्वागत करते हैं कोई भी आ इंटरफेरेंस नोश डे के तो के दार ना करना तो ये नोव लिखना और कर दोने के लिया वहँए ओड़ा जी महारे वही हमारी जूहार कर दूर्छ दुबंगत लेकिन गोद्यान वाफिरिमारा की मुर्खता देखिए कि किस रूप में इनों ने धाम बचाओं का अभियान चलाने की बात कर दी जबकि जनता अच्छे से जानती है मैं वक्त नहीं है सुनीता जी बस इतना कहूंगा सरकारे आएंगी सरकारे जाएंगी मैं सिर्फ इतना आप से कह रहा हूं गुजारीश है मेरी आप से बाकी आपका विए एक फैसला आप लोगों को लेना है ठीक है ना इस धाम से हमारा अस्तित्व है हमारे अस्तित्व से ये धाम नहीं है तो मंदिरों की नहीं होगी कौपी धामी सरकार लाएगी कानूं और इस कानूं का फैसला जायज है होना भी चाहिए ताकि भविश्य में ऐसा ना हो नमस्कार जाइंज भारत जया उत्राखन अब्सक्राइब करना